मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan राज्य बीज प्रमाणीकरण संस्था का गठन कब किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Rajasthan राज्य बीज प्रमाणीकरण संस्था का जो गठन है वो किस सन के अंदर किया गया था? एग्जाम में प्रश्न बन चुका है, जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट में दीजिएगा। तो Rajasthan राज्य बीज प्रमाणीकरण संस्था का जो गठन है 1978 में किया गया, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, Rajasthan राज्य का पहला स्पाइस पार्क किस जिले के अंदर है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Rajasthan राज्य का पहला स्पाइस पार्क जो कि किस जिले के अंदर है? तो ये जोधपुर के अंदर है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, Rajasthan राज्य में मित्र कृषक कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए। इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट में बताना कि Rajasthan राज्य में मित्र कृषक कार्यक्रम की जो शुरुआत है वो किस वर्ष में हुई थी, तो 1981 के अंदर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, निम्न में से देश का सबसे प्राचीनतम किला कौन सा है? निम्न में से देश का सबसे प्राचीनतम किला जो कि Rajasthan के अंदर है वह कौन सा किला है? चित्तौड़गढ़ का किला, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, भारत का कौन सा नगर है जिसका ब्लू प्रिंट तैयार किया गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। भारत का एक ऐसा नगर जो कि Rajasthan में आता है और उसका ब्लू प्रिंट तैयार किया गया था जो कि जयपुर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा, यानी जयपुर का ब्लू प्रिंट तैयार किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में कितने राज्यों को मिला के वृहत Rajasthan का निर्माण किया गया था? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को कितने राज्यों को मिला के वृहत Rajasthan का निर्माण किया गया? आप कहेंगे सर आप राज्य क्यों बोल रहे हो, क्योंकि उस समय राज्य हुआ करता था, जिले बाद में बने थे। तो यहाँ पे कितने राज्यों को मिला के किया गया? चार राज्यों को, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, Rajasthan के भौगोलिक क्षेत्र को Rajasthan का नाम कब दिया गया? Rajasthan के भौगोलिक क्षेत्र को Rajasthan का जो नामकरण है वो कब दिया गया? 1 नवंबर 1956 को, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, निम्न में से दूसरा जवाहरलाल नेहरू किसे कहा जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर बताना। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। दूसरा जवाहरलाल नेहरू किसे कहा जाता है? तो पंडित युगल किशोर चतुर्वेदी को, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, निम्न में से मत्स्य देश का वह राजा जिसने महाभारत युद्ध में युधिष्ठिर की ओर से भाग लिया था। मत्स्य देश का वह राजा जिसने महाभारत युद्ध में युधिष्ठिर की ओर से भाग लिया था, तो विराट, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, निम्न में से गुहिल के पिता का क्या नाम था? गुहिल के पिता का नाम क्या था? शिलादित्य उनके पिता का नाम था, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, निम्न में से डॉक्टर ओझा के अनुसार बापा किसकी उपाधि थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन, एग्जाम में प्रश्न कई बार पूछा गया है कि डॉक्टर ओझा के अनुसार बापा किसकी उपाधि थी? काल भोज की बापा उपाधि थी, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, कालीबाई जिसने डूंगरपुर पुलिस के हाथों अपने अध्यापक को बचाने पे अपने प्राण त्याग दिए थे, वह कहाँ की रहने वाली थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कि कालीबाई कहाँ की रहने वाली थी जिसने डूंगरपुर पुलिस के हाथों अपने अध्यापक को बचाने के लिए अपने प्राण न्यौछावर कर दिए थे, वो रास्तापाल की रहने वाली थी, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, निम्न में से ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी मानी गई है? ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी नदी को माना गया है? तो सरस्वती नदी को सबसे पवित्र नदी मानी गई है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, Rajasthan इतिहास के लिए कौन सा एक निर्णायक युद्ध रहा है? Rajasthan इतिहास का सबसे इंपॉर्टेंट युद्ध या फिर सबसे निर्णायक युद्ध कौन सा युद्ध है? जो कि खानवा का युद्ध है। ये कब हुआ था? देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर बताते हैं। खानवा का युद्ध कब हुआ था आपको कमेंट में बताना है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, ऐसे दस किलों को भी मुसलमान के एक बाल के बराबर महत्व नहीं देता, उक्त कथन जलालुद्दीन खिलजी ने किस किले के लिए कहा था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यह लाइन बहुत फेमस हुई थी, ठीक है। ये कथन पूछा गया किसने कहा था? जलालुद्दीन खिलजी ने किस किले को लेके कहा गया था कि ऐसे दस किलों को भी मैं एक मुसलमान के बाल के बराबर महत्व नहीं देता, ये कथन कहा था जलालुद्दीन खिलजी ने। ये रणथंभौर किले को के बारे में उनको इनकी जो राय थी, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, रणथंभौर पे आक्रमण के समय अलाउद्दीन के साथ कौन सा कवि था? जब रणथंभौर पे अलाउद्दीन ने आक्रमण किया था, ठीक है, तो उस समय उनके साथ में कौन सा कवि था? अमीर खुसरो, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, निम्न में से मरु केसरी किसे कहा जाता है? मरु केसरी किसे कहा जाता है? दुर्गादास राठौड़ को Rajasthan का मरु केसरी कहा जाता है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, आहड़ की खोज किस विद्वान ने की थी? आहड़ की जो खोज है वो किस विद्वान के द्वारा की गई? आर सी अग्रवाल ने, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, निम्न में से आहड़ सभ्यता में मिले बर्तनों का रंग कौन सा था? आहड़ सभ्यता में जो बर्तन मिले थे उनका रंग कौन सा था? भूरा और लाल, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, पांच सांस्कृतिक युगों के अवशेष कहाँ प्राप्त हुए थे? पांच सांस्कृतिक युगों के जो अवशेष है वो मिले थे नोह के अंदर, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। या नोह किस जिले में आता है आप लोग बताइएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, कालीबंगा में विश्व के प्रथम जुते हुए खेत के प्रमाण मिले वो अब कहाँ पे है? कालीबंगा के अंदर विश्व के पहले जो खेत जोते हुए मिले थे, यानी खेत की जुताई की हुई है, यानी वहाँ पे बुआई की हुई है, उसके प्रमाण जो मिले थे वो कहाँ पे स्थित है? तो वो परकोटों के बाहर ही थे, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। कालीबंगा जिसके बारे में आप जानते हैं जो कि हनुमानगढ़ में आती है। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, निम्न में से किस शंख लिपि के प्रचुर संख्या में प्रमाण उपलब्ध हुए? किस शंख लिपि के प्रचुर संख्या में प्रमाण उपलब्ध हुए? तो बेराट के, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, जैसलमेर का गुंडाराज के लेखक कौन है? जैसलमेर का गुंडाराज के लेखक कौन है? सागरमल गोपा, जो कि कहाँ के रहने वाले थे? जैसलमेर के रहने वाले थे और एक फेमस स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने स्वतंत्रता की या आज़ादी दिलाने में अपना काफ़ी योगदान भी दिया था। तो जैसलमेर के गुंडाराज के लेखक थे सागरमल गोपा, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, बीकानेर के राठौड़ों ख्यात के लेखक कौन है? बीकानेर के राठौड़ों ख्यात के लेखक है दयाल दास, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक था गोविंद राज, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। चलिए दोस्तों बात करेंगे आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने, इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट में दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। अगर आपको उत्तर नहीं पता तो भी आप लोग कोशिश जरूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajasthan का कौन सा दुर्ग कांचनगिरी के नाम से जाना जाता है? कौन सा दुर्ग है Rajasthan का जिसे कांचनगिरी भी कहा जाता है? और ये भी बताइएगा कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेके कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है लाइक कर देना और चैनल को आज ही सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास में जो घंटी बनी उसको भी दबा लीजिएगा। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे। Thank you and best of luck, bye bye.